नमस्कार आप सभी कैसे हैं आशकर तो आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो छटा चैप्टर हम पढ़ा रहे थे स्टैटिक एंड डाइनेमिक इकनोमिक्स स्थैटिक एवं प्रावेगिक अर्थोशास्त्र पहला टॉपिक उसमें दू टॉपिक ते आप जानते हैं स्थैट यह लाट्ट विडियो आज देख लेते हैं हम स्थैटिक अर्थोशास्त्र का जिसमें हम इर्थोशास्त्र की सीमयें क्या होती है सिमयें घृत्षास्त्र म는 मानेद अश्यार को बता हो घंख कबी नहीं स्था शार्थोशास्त्र की साथ ऐससी Given का सबसे पहले देख लेते हैं अर्थशास्त का महत्व क्या है importance of static economics सरल पद्धती हाँ तो ये method बहुत सरल है कोई भी चीज का आपको अध्यान करना है तो easy method है आप आराम से कर ले सकते हैं फिर बें दो-तिन लाइन पढ़ते हैं वर्थमान समय की जटिल एवं पेचीदा पेचीदा का मतलब होता है जो जटिल कठिन होती है पर फितियों में अर्थ विवस्था की कारिविदी उलजने में उलजनों से भरी हुई है ठीक है तो ये बात सही है कि आज की जो अर्थ विवस्था है परिवर्थन शिल अर्थ विवस्था का वेज्ञानी के अध्वन करना बड़ा कठिन कार हो गया है जब वुच्जीज पढ़ने लगते हैं तो आप कोई भी किताब पढ़ सकते है यही चीजव बोल रहा इस्थैतिक मतलब अलफवेट समझ लीजे इसके पाद हिंदी पढ़ने लगे। तो esthetic art विधी कि अव υशकता पढ़ती इसकी साहता लेनी पढ़ती है। गatशील अर्थविष्ता का अध्यान प्रावेगिक अर्थवरस्थां को छोटी चोटी static अवस्थाओं से तोड़ देने से सिविधा जनक हो जाती ये बोल रहा है कि गतिशील अर्थवस्था कर आपको अध्यान करना है तो उसको छोटी छोटी अर्थवस्था के अध्यान में तोड़ दीजे उसके बाद आप इसको अध्यान कर लीजे तो प्रावेगिक अर्थवस्था जो है आराम से आपको समझ में आ जाएए दूसरे उच्छ गणती ग्यान की अवश्यक्ता नहीं होती तो high mathematics not required ये चीज सही है कि high mathematics का use इसमें नहीं होता है और वह भी नहीं सकता उसमें गणती ग्यान की अवश्यक्ता पड़ती है क्योंकि इसमें कुछ जटिल समस्याओं का आर्थिक विचलेशन के लिए जटिल समस्याओं का हल तब नहीं ढूना जा सकता है जब तक कि गणत का उपयोग न किया जाए तो जो डाइनेमिक सम्यक्राइब करना पढ़ेगा स्टैस्टिक का यूज करना पढ़ेगा इसलिए प्रावेग्यक्विचलेशन जसामाने के लिए उप्योगी सबको नहीं सम जा सकते क्यों कि आम जंता इसको नहीं समझ पार गयं था तstat staple किं होगा बहुत सारे यही चीज़ करा है यह इसलिए यह सरल होती है सिंपल मैठोड है क्योंकि हाई मैथमेटिक्स नॉट रिक्वाइड होती है इसमें वैग्यानिक विशलेशन की अवश्यक ठीक है यह तब इस्थाथिक विशलेशन में गड़ित की सहायता नहीं ली जाती है य अगर भी विज्यानिक अगर आपको अनलेसिस करना है तो आपको स्थाथिक जो एकोनोमिक से उसका यूज़ आपको करना होगा और लास्ट है विश्यवस्तु का महातों इंपॉर्टेंस ऑफ सब्जेक्ट मैटर अर्थशास्त की अधिकांश से समगरी स्थाथिक अर्थश में से ही आप लिखोगे अलग से नहीं लिख सकते क्योंकि उसका सिंबल जो डिफाइंड है वहीं कह रहा है कि अगर आपको प्रावेगिक समझना है तो इस्थाथिक समझ यह प्रावेगिक अपने आप से समझ में आ जागा और प्रावेगिक जब समझोगे तो बेसिक सिधान के सिधान अंतराश्टी व्यापार आदी बातों का अध्यन किया जाता है यह चीज़ बोल रहा है चलिए अब हम इस्थाथिक अर्थुचास की सीमाएं देख लेते हैं लिमिटेशन ऑफ इस्थाथिक एकनोमिक्स सबसे पहले जो लिमिटेशन है वो इस्थाथिक ध तो यह बिसिकली यही कह रहा है कि हमारी लाइफ में स्थाथिक अर्थुचास का मतलब एक्जेस्ट नहीं करता है डाइनेमिक एकनोमिक्स से यूज होती है लेकिन हाँ डाइनेमिक एकनोमिक्स को पढ़ने के लिए समझने के लिए सबसे पहले हमको स्थाथिक अर्थुचा का होना जनसंख्या का निश्चित आकार होना यानी जनसंख्या का निश्चित आकार हो ठीक है लेकिन दोनों ही मानिताइanna तो गलत हैं मैंने आपको एक दिन बताया था जो पूर्ण effectivement यूगता है या फिर पून रोजगार है यह हर जगा तो एक्जिस्ट नहीं करता है भाई पून रोजगार कहां पर है हर जगा थोड़ी नहीं है अगर अमेरिका विक्सित है ना तो इसका मतलब यह नहीं कि सब employment है जग संख्या का निश्चित् 63 अकार हर देश में नहीं हो सकता जैसे भारत की ऐसी स्थिति है कि जग संख्या क्या है ओबर और इसरो जूप संख्या वाले है और बहुत सारी चीज़ मानकर चलते हैं ना कि जैसे कि माल्थास ने जनसंख्या का सिध्धान दिया था तो उन्होंने तब दिया था जब उनकी परिस्थिती थी आप इस इसाफ से समझेए ना परिस्थिती चेंज होगी तो भाईया मेरा मानना हैं अर्थुशाथ्र में वो नियम थोड़ा स था कौन से दिक्कत है इसी लिए उसके बाद जो सिध्धान आया जनसंख्या ले वो आया अनुकूलतम जनसंख्या के सिध्धान जो कि माल्थास के सिध्धान को थोड़ा सा मोडिफाई करके आया था ठीक है तो वो सिध्धान और भी अच्छा हो गया उसके बाद और भी ज नहीं होती है, दूसरा हर जगा निश्चित जनसंक्या का अकार भी नहीं होता है, तीसरी जो है परिवर्तनशील तत्तों को इस्थिर मानना, वेरीबल फैक्टर्स are not constant इनके कहने का मतलब है, इस्थैतिक अर्थशास्थ का सबसे बड़ा दोश्या है कि इसमें जो तत्तों पर यह तो बदलती रहती है, एक ही जए ठोड़ी रहती, खान पान, आप जो 5 साल पहले, 6 साल पहले खाते थे, आज आपको चेंज हो गया होगा, दस साल पहले, माली जे आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं था, तो आप 25 वाला चावल खाते थे, आज आप 45 वाला खान और इसमें मालिया गया है, यह चीज़े बोल रहा है, अता इस प्रकार की बातों को इस्तर मान कर वैज्यानिक अध्यान को अवैज्यानिक बना दिया जाता है, यहीं कह रहा है, लेकिन, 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 उपरियुक तो दोशों के होते हुए भी स्थैतिक अर्थोशास के अध्यन को समाप्त नहीं किया जा सकता मैं तो कहुंगा समाप्त हो ये नहीं सकता है इसका अध्यन जरूर करना पड़ेगा परिवर्तशील व्यवस्था में प्रावेगिक आर्थिक अध्यन अनेका अनेक जटेलताओं से भड़ा पड़ा है ऐसी दशा में स्थाहतिक साथ में हम बहुत डीपली स्टेडी करते हैं उससे क्या का हमारा ध्यान उन चीजों पर जाता है कि आखरी स्टैटिक और तो शाथ में यह समझ्य आ कहां से रही है आखरी रोजगार क्यों नहीं बढ़ रहे है कीमते क्यों बढ़ रही हैं टैक्स इसे क्या करने की सरकार को दिक्कत ना हूँ उसके पास इन सबका अध्यनगर आपको करना है न तो स्टैक्टिक में करना पढ़ेगा सबसे पहले उसके बाद ही डाइनेमिक में आप स्वीच हो सकते हैं आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगली वीडियो में हम डाइनेमिक एकनॉमिक्स की सारी चीज़े पढ़ेंगे, धन्यवाद.